Welcome to Vishal Jihuli. आज की इस वीडियो में हम लोग समझेंगे centre of a group क्या होता है और साथ ही उससे रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट थ्योरम प्रूव करेंगे जो कि आपके सामने दिया हुआ है। हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है define centre of a group, यानी कि सबसे पहले हमें बताना है कि centre of a group होता क्या है और आगे हमें प्रूव करना है prove that the centre Z of a group G is a normal subgroup of G. आगे हमें प्रूव करना है कि कोई भी अगर ग्रुप जी है तो उसका जो सेंटर जेड होगा वो उस ग्रुप जी का normal subgroup होगा। ये चीज़ हमें प्रूव करना है। चलिए एक एक करके हम लोग स्टेप बाय स्टेप पूरे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हमें डिफिनीशन बताना है। तो सेंटर ऑफ ग्रुप जी का डिफिनीशन होता है, देखिए, the set Z of all self conjugated elements of a group G is called the centre of G. यानी कि अगर कोई ग्रुप जी है तो उसके अंदर अगर कोई सेट जेड है कुछ इस तरह से कि जेड के अंदर हर एक सेल्फ कॉन्जुगेटेड एलिमेंट्स है ग्रुप जी का, तो हम लोग क्या कहेंगे, जेड जो है हमारा सेट वो सेंटर ऑफ ग्रुप जी होगा। अगर सिंबल से इसको रिप्रेजेंट करना चाहे तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, जेड जो हमारा है सेट, सेट जेड जिसको बोलेंगे वो सेट जेड क्या होगा, सेंटर ऑफ ग्रुप जी होगा। कब होगा, जब हमारा Z belongs to G such that Z X और एक्स जेड दोनों का वैल्यू अगर बराबर होगा for all X belongs to G, तो हम लोग क्या कहेंगे, जेड हमारा सेंटर ऑफ ग्रुप जी है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट काम करते हैं, थ्योरम का प्रूफ करते हैं। थ्योरम का प्रूफ कैसे होगा, सबसे पहले देखिए हमें दिया हुआ था कि जेड हमारा सेंटर है, तो हमें प्रूफ करना है क्या है, जेड हमारा normal subgroup भी है। गिवन हम लोग सबसे पहले लिखेंगे Z is a centre of a group. हमें तो दिया हुआ है कि जेड क्या है, सेंटर ऑफ ग्रुप है। अगर जेड सेंटर ऑफ ग्रुप है तो इसका मतलब जेड का value Z belongs to G such that Z X X Z के बराबर होगा for all X belongs to G. Now we have to prove that, हमें प्रूव क्या करना है, Z is a normal subgroup of G. हमें प्रूव करना है जेड क्या है, normal subgroup ऑफ जी है। अगर हमें normal subgroup प्रूव करना है तो उसके लिए for this firstly we shall prove that Z is a subgroup of G. Normal subgroup prove करने के लिए उससे पहले हमें प्रूव करना होगा कि क्या है, जेड हमारा सब ग्रुप है। जब सब ग्रुप प्रूफ हो जाएगा तो उसके बाद हम normal subgroup भी आसानी से प्रूफ कर सकते हैं। देखिए normal subgroup प्रूफ करने से पहले जब सब ग्रुप को प्रूफ करेंगे तो देखिए कैसे प्रूफ करेंगे। सबसे पहले फॉर एनी एलिमेंट, कोई भी अगर एलिमेंट मान ले रहे हैं जेड टू कोई एलिमेंट है जो कि सेट जेड से बिलोंग कर रहा है, यानी कि सेंटर, सेंटर से बिलोंग कर रहा है, तो हम लोग एक चीज़ जानते हैं, अगर सेट जेड से बिलोंग कर रहा है तो इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब होगा ऐसे ही कुछ इस तरह से कि Z two, Z two belong to G such that यहाँ पे Z two X X Z two बराबर होगा का, किस लिए, for all X belongs to G. उसी को मैंने यहाँ पे सिंपली लिख रखा है जेड टू एक्स और एक्स जेड टू बराबर होगा। अब देखिए हम इस साइड में, हम यहाँ पे राइट साइड में जेड टू का इन्वर्स दोनों तरफ ले रहे हैं, कंपोजिशन यहाँ पे ले रहे हैं जेड टू का इन्वर्स। उसके बाद हम क्या कर रहे हैं, लेफ्ट साइड में भी दोनों में जेड टू का इन्वर्स कंपोजिशन ले रहे हैं। तो अब हम देखिए क्या कर सकते हैं, इस वाले देखिए अगर आप ध्यान से देखें तो हम क्या कर सकते हैं, इस दोनों को एक साथ लिख सकते हैं क्योंकि एसोसिएटिव लॉ को फॉलो करता है, और इस दोनों को हम लोग क्या कर सकते हैं, एक साथ लिख सकते हैं। वही काम हम यहाँ पे किए हैं। क्यों लिखे हैं, क्योंकि देखिए Z two inverse into Z two, इसका वैल्यू ई यानी कि आइडेंटिटी आ जाएगा, जिसका वैल्यू यहाँ पे कुछ होगा नहीं, लास्ट में बचेगा यहाँ पे एक्स इंटू जेड टू का इनवर्स। यहाँ पे देखिए एक्स इंटू जेड टू का इनवर्स बचेगा। सेम वैसे ही इसका वैल्यू पूरा यहाँ पे ई यानी कि आइडेंटिटी आ जाएगा, तो बचेगा क्या, Z two inverse into X. वही हम यहाँ पे लिखे हैं for all X belongs to G. अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखें, अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखें तो आपको क्या पता चलेगा कि यहाँ पे देखिए जेड टू अगर जेड से बिलोंग कर रहा था, इसका मतलब क्या था, Z two X X Z two के बराबर था। इसका मतलब अगर यहाँ पे एक्स जेड टू इनवर्स अगर belong X Z two inverse और जेड टू इनवर्स एक्स बराबर है, इसका मतलब क्या है कि जेड टू इनवर्स भी क्या होगा, बिलोंग करेगा जेड से। सेम यहाँ पे देखिए जैसे यहाँ पे हुआ था उसका जस्ट उल्टा यहाँ पे हो रहा है। अब देखिए मतलब हम यहाँ पे प्रूफ क्या कर दिए, हम यहाँ पे प्रूफ किए, देखिए हम यहाँ से चले थे Z two belong to Z और कहाँ पे प्रूफ पहुँच गए, Z two inverse belongs to Z. इसका मतलब क्या है, हम प्रूफ कर दिए Z two belongs to Z का मतलब होगा जेड टू इनवर्स भी जेड से बिलोंग करेगा। ये हमने अभी प्रूफ किया। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं इसी में। अब हमें क्या करना है, अब हम एक चीज़ और जानते हैं, अगर जेड वन नाम का कोई एलिमेंट होगा जेड से बिलोंग कर रहा होगा तो इसका मतलब क्या होगा, एक्स इंटू जेड वन और जेड वन इंटू एक्स दोनों का वैल्यू बराबर होगा for all X belongs to Z, for all X belongs to G. क्यों? क्योंकि अगर सेंटर ऑफ ग्रुप है और सेंटर का कुछ कोई एलिमेंट होगा तो वो एक्स इंटू जेड वन और जेड वन एक्स बराबर होगा दोनों। अब देखिए हम यहाँ पे किसका वैल्यू निकाल रहे हैं, हम यहाँ पे वैल्यू निकाल रहे हैं Z one Z two inverse into X. इसका वैल्यू निकालने के लिए हम क्या कर सकते हैं, इस वाले दोनों को एक साथ रख सकते हैं, यानी कि जेड टू इनवर्स एक्स और जेड वन को बाहर कर सकते हैं। अच्छा एक चीज़ हम लोग जानते हैं, अभी हमने पढ़ा है, देखिए अभी हमने थोड़ा सा ऊपर देखा है क्या कि जेड टू इनवर्स जेड से बिलोंग कर रहा है और जेड टू इनवर्स अगर जेड से बिलोंग कर रहा है, इसका मतलब जेड टू इनवर्स एक्स और x into Z two inverse दोनों बराबर होना चाहिए। तो हम क्या कर सकते हैं, जेड टू इनवर्स एक्स की जगह पर x into Z two inverse लिख सकते हैं। अब देखिए हम लोग एक चीज़ और जानते हैं, यहाँ पे एसोसिएटिव लॉ फॉलो हो रहा है, इसका मतलब क्या होगा, जेड वन इंटू एक्स या फिर इस जेड वन इंटू एक्स एक साथ हम ब्रैकेट में लिख सकते हैं। अब देखिए जेड वन एक्स क्या होगा, एक्स जेड वन के बराबर होगा, क्योंकि हमें एक चीज़ और पता है कि जेड वन भी क्या है, जेड से बिलोंग कर रहा है, इसका मतलब जेड वन एक्स और एक्स जेड वन बराबर होगा।
अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखें, हम यहाँ पे फिर से एसोसिएटिव लॉ लगा सकते हैं। एसोसिएटिव लॉ जब लगाएंगे तो x into Z one Z two का इन्वर्स आ जाएगा। हम यहाँ पे, हम यहाँ पे देखें हम क्या लेके चले थे और हमें क्या मिला है। तो हम यहाँ पे देखेंगे, हम यहाँ पे लेके चले थे कि Z one Z two inverse into x, और यहाँ पे आ गया हमारा answer x into Z one Z two inverse, यानी कि पहला एलिमेंट इंटू एक्स, और देखिए ये बाद में चला गया और ये पहले आ गया। इसका मतलब आपको समझ में आ रहा है, इसका मतलब क्या है कि ये जो हमारा दोनों बराबर है, इसका मतलब क्या है कि जेड वन जेड टू का इन्वर्स जो है ना, ये एक एलिमेंट होगा और जो कि जेड से बिलोंग कर रहा होगा for all x belongs to G. अब आगे हम लोग देखें, आगे हम लोग देखें तो for all x belongs to G, हर एक एक्स बिलोंग्स टू जी के लिए हम यहाँ पे क्या देख रहे हैं, जेड हमारा बिलोंग कर रहा है, जेड वन बिलोंग कर रहा है जेड से, जेड टू बिलोंग कर रहा है जेड से। इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब हमारे निकल के आ रहा है। देखिए हम यहाँ पे सबसे पहले अगर आप यहाँ पे देखें, देखिए हम यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे हम मान के क्या चले थे, हम यहाँ पे मान के चले थे जेड टू बिलोंग कर रहा है जेड से। उसके बाद देखिए, उसके बाद हम लोग यहाँ पे मान के चले थे, यहाँ पे अगर आप देखिएगा ना, यहाँ पे हम लोग मान के चले थे जेड वन बिलोंग कर रहा है जेड से, मतलब हम जेड वन और जेड टू दोनों को अलग अलग मान के चले थे कि दोनों क्या कर रहा है, बिलोंग कर रहा है जेड से। तो इसका मतलब हमें क्या निकल के आया, जेड वन जेड टू का इन्वर्स भी क्या कर रहा है, जेड से बिलोंग कर रहा है। तो इसका मतलब क्या होगा, यहाँ पे हम देखें कि जेड हमारा क्या हो गया, जेड हमारा एक subgroup हो गया ग्रुप जी का। तो हमने subgroup प्रूफ कर दिया, लेकिन हमें subgroup प्रूफ नहीं करना था, हमें normal subgroup प्रूफ करना था। उसके लिए हमें काम था तो हम subgroup प्रूफ किए थे। अब देखिए, now we shall show that Z is a normal subgroup of G. अब हम जब subgroup प्रूफ कर दिए तो अब हम दिखाएंगे कि क्या है, जेड हमारा normal subgroup है। उसके लिए मान ले रहे हैं let x belongs to G and Z belongs to small z belongs to Z, मान के चल रहे हैं, ठीक है। तो देखिए x into z into x inverse का जो वैल्यू आएगा वो कितना आएगा, देखिए पहले हम एसोसिएटिव लॉ लगाएं तो x into z into x inverse हो जाएगा। अब हम लोग एक चीज़ और जानते हैं, अगर स्मॉल जेड जेड से बिलोंग कर रहा है इसका मतलब क्या होगा, एक्स जेड और जेड एक्स दोनों बराबर होगा ना, यानी कि जेड एक्स हम लिख सकते हैं एक्स जेड की जगह पे। देखिए हम यहाँ पे फिर से एसोसिएटिव लॉ लगाएं, इस जेड को एक तरफ, एक तरफ कर दिया और एक्स इंटू एक्स इनवर्स। अच्छा देखिए x into x inverse identity आएगा और इंटू जेड रहेगा तो जेड ही रह जाएगा, यानी कि ये क्या है, जेड भी हमारा किससे बिलोंग कर रहा है, ग्रुप जेड से, या फिर हम कहें सेंटर जेड से। इसका मतलब हमें क्या पता चला, हम यहाँ पे मान के चले थे, देखिए अगर आप ध्यान से देखें ना तो हम यहाँ पे देखिए मान के चले थे, क्या मान के चले थे, एक्स जी से बिलोंग कर रहा है, एक्स जेड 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 से बिलोंग कर रहा है। तो इसका मतलब क्या पता चला कि लास्ट में जेड हमारा क्या है, जेड से बिलोंग कर रहा है, यही चीज़ ना आया।
तो इसका मतलब क्या आया कि जेड हमारा क्या है, normal subgroup of group G है। तो हेंस हम कह सकते हैं centre of a group G क्या है, a normal subgroup of group G है। ये हमारा थ्योरम क्या हो गया, प्रूफ हो गया।